वेल्कम बैक टू मैं चैनल आपको मैं चैनल पर स्फिसे स्वागत हैं आज मैं सांबर पुआ बनाने वाली हूं यहां मैंने तीन मेडियम साइज के आलो लिए है अरा मिट्स है को भी है एक कटिव प्याज है परवल है जली बनाने स्टार्ट करते हैं कुकर में दो से तीन चम रखेंगे एक आधी चमच जीरा रखेंगे आधी चमच स्वाव पर रखेंगे प्याज को हलका ब्रावन होने तक बूल लेंगे अब इसमें लासन और अधरक का प्रेष्ट रखेंगे इसके बाद एक चमच हल्दी रखेंगे दो चमच धनिया पाउडर रखेंगे आधी चमच लाल मिच रखेंगे मिच अपनी साफ से रख सकते हैं कि वाज कटे विए सब्जिया रखकर भूल लेंगे थोड़ा से पानी एड़ करकर फराइड करेंगे देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है सांबर मसाला यहां पर रखेंगे एक चमच अब इसमें दो कब पानी रख कर चार से पान शिटी तक इसको पकाएंगे नमक स्वाज कंसर रखेंगे आपनी साफ से रख सकते हैं देखिए आपर पांच शिटी इसमें लग चुका है सांबर बनकर त्यार हो गया है अब इसे माथनी की साहता से अची तरह से मिक्स कर लेंगे देखिए यहां पर सब्सक्राइब मिक्स हो गया है दूसरे बर्तन निकाल कर रख लेंगे कितनी अच्छी खुश भी आ रही है यह में भी लग रही है अब चलिए पुहा बनाना इस्टार करते हैं पुहा बनाने के लिए आपर मैंने दो कप पुहा लिए है इसको दो लेंगे कि अधिया देखिए आपर कड़ाई में बाले बदाम को अलका बरान होने तब इसको फ्राइब कर लेंगे देखिए आप अलका बरान हो चुका है अब इसे दुसरे बरतन में निकाल लेंगे इसमें दो बरे चमेश सरसे को एल रखकर लाल मिर्च को रखेंगे जीरा एक चमच रखकर अलका बरान होने तक इसको भूनेंगे चार से पांच करी पत्र मेरे यहां पर रखाया है प्रयाज रख लेंगे सबीक अच्छी तरह फ्राई करेंगे हल्दी एक चमच रखेंगे इसके बाल बहुत रखकर अच्छी तरह से भून लेंगे देख सकते हैं दो से तिन पानी याड़ करकर इसको पका लेंगे दो से तिन मीनित तक इसको कोबर करके पकाएंगे अच्छे कर सकते हैं देखिए आप बनके डेडी हो गया है थोरा से नमगी सब्राकर इसको अची तरह से मिक्स कर लेंगे ट्रीं भुने गया बलाम को रखकर मिक्स करकर रख लेंगे कि इसे प्लेटिंग करेंगे इसे इसमें रख रख लेंगे आप तो सामबर मैंने रख लिये हैं